So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ रेलवे सेक्टर के शेयर्स के बारे में। यहाँ पर बात होगी IRFC के बारे में, RVNL और RailTel को भी हम डिस्कस करेंगे, इनके कुछ लेवल्स को हम डिस्कस करेंगे। और गाइस यहाँ पर बिल्कुल RVNL के धमाकेदार रिजल्ट्स आए हैं और गाइस यहाँ पर IRFC के रिजल्ट्स भी तेरह तारीख को अनाउंस होने वाले हैं। तो क्या हमें डिविडेंड इस शेयर में मिल सकता है वो हम यहाँ पर देखेंगे और इसके साथ साथ ही RVNL और RailTel को भी देखेंगे। सो वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो यहाँ पर पहले बात होंगी IRFC के बारे में। IRFC Indian Railway Finance Corporation Limited last trading season positive returns देता हुआ नजर आया था। यहाँ पर अगर देखें ऑलमोस्ट ये तीस रुपये तीस पैसे तक के ऊपर के रिटर्न दे चुका था, बट बाद में गिरता हुआ नजर आ गया। यहाँ पर गाइस अगर आप देखो तो तीस रुपये पंद्रह पैसे के लेवल पे शेयर ने हमें क्लोजिंग दी है। वही बात करें यहाँ पर रिटर्न्स की, तो रिटर्न्स है ज़ीरो पॉइंट सेवनटीन परसेंट तक के यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सीजन के। और क्या गाइस यहाँ पर डिविडेंड हमें मिलेगा, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो इसकी डिविडेंड हिस्ट्री है उसमें इसने फरवरी मंथ में सिर्फ एक ही बार डिविडेंड दिया है, वो है 2021 में। 2021 में यहाँ पर अगर देखें 17 फरवरी 2021 में ही इसने डिविडेंड दिया था फरवरी के मंथ में। फिर उसके बाद इसने डिविडेंड दिया था 2021 के नवंबर में, फिर डिविडेंड दिया था 2022 के सितंबर में और फिर डिविडेंड दिया था 2022 के ही नवंबर में। 2022 में इसने कोई भी डिविडेंड सितंबर यहाँ पर फरवरी के महीने में नहीं दिया। तो गैस देखना होगा क्या IRFC में यहाँ पर 13 तारीख को डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट होता है या सिर्फ रिजल्ट्स ही अनाउंस होते हैं। तो गैस यहाँ पर अगर आप देखो तो बिल्कुल 13 फरवरी 2023 इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स उस टाइम अनाउंस होने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर IRFC की बात हमने कर ली, अब बात करेंगे हमारे नेक्स्ट शेयर की जिसका नाम है RVNL, rail Vikas Nigam limited. यहाँ पर इसका पूरा नाम है गाइस। और शेयर में लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमें गिरावट नजर आई, बट यहाँ पर मंडे के दिन अच्छी रैली हमें शेयर में देखने को मिल सकती है। 71.60 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखोगे शेयर में हमें यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिली थी। 90 पैसे तक की शेयर में गिरावट रही है लास्ट ट्रेडिंग सीजन 1.24% के बेसिस पे ये शेयर गिरा है। और साथ ही बात करें इसमें रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं। रिजल्ट्स को अगर आप देखते हो तो बिल्कुल इस साल जो यहाँ पर प्रॉफिट जो इसका है वहाँ पे आप देख सकते हो 30.5% के बेसिस पे ये प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आया है। और जो इसका कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट जो हुआ है गाइस वो है 382.42 करोड़ के अराउंड का। तो बिल्कुल यहाँ पर प्रॉफिट में बिल्कुल जंप देखने को हमें मिला। और वही बात करें तो यहाँ पर जो इसका प्रीवियस ईयर का जो प्रॉफिट था वो था 293.01 करोड़। तो यहाँ पर बिल्कुल गाइस प्रॉफिट में एक बड़ा यहाँ पर जंप देखने को हमें मिला है। बट वही जो रेवेन्यू है वो हमें यहाँ पर गिरते हुए नजर आया है। यहाँ पर अगर देखें इस साल का जो रेवेन्यू है वो है five thousand twelve point zero nine crore और पिछले साल का जो यहाँ पर रेवेन्यू था वो है five thousand forty nine point twenty four crore. तो गैस यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं प्रॉफिट में गिरावट है और प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर बात करें तो यहाँ पर बिल्कुल बड़ा है fourteen point zero three percent के बेसिस पे ईयर ऑन ईयर पे। और वही अगर देखिए गैस तो यहाँ पर जो प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है four hundred and forty seven point eighty six crore के अराउंड यहाँ पर देखने को मिलता है। सो, यहाँ पर जो टोटल एक्सपेंडिचर्स हैं वो बिल्कुल इंक्रीज़ हुई है और देखा जाए marginally four thousand eight hundred and eighty nine point zero five crore है। और वही अगर देखें एक्सपेंस जो है इसके पिक्ड हुए हैं बिल्कुल बड़े हैं। यहाँ पर देखा जाए sixteen point zero four percent के बेसिस पे twenty five point twenty five crore. तो गैस बिल्कुल यहाँ पर जो इसका खर्चा हुआ है काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। वॉल्यूम लास्ट ट्रेडिंग सीजन कम देखने को मिला है, बट यहाँ पर मंडे के टाइम मंडे के दिन काफ़ी अच्छी बढ़त देखने को मिल सकते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सीजन अगर देखें थर्टी सिक्स लाख के अराउंड की डिलीवरी स्टॉक में उठाई है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी हम डिस्कस कर लेते हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर हम देखें तो हंड्रेड परसेंट लोग हैं जो शेयर में बिल्कुल गाइस बाय करने के लिए कह रहा है, तो बिल्कुल आप पॉजिटिव इसमें रहो। और अभी से ही नहीं, आप पिछले कई यहाँ पर ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे अगर देखें कई तगड़े रिजल्ट्स देखने को मिले हैं, अच्छे रेवेन्यूज़ यहाँ पर गेन हुए हैं। 2022, 2018 से लेकर 2022 तक बिल्कुल ऊपर जा रहा है और अभी भी थोड़ा बहुत डिक्लाइन है, पर यहाँ पर ईयर ऑन ईयर पे अच्छे ही रहेंगे प्रॉफिट्स। और प्रॉफिट भी आप देखो 2022 में 2018 से लेकर 2022 तक बिल्कुल ऊपर की ओर ही है और आगे भी ऐसे ही कंटिन्यू होगा। लेवल्स अच्छे हैं गाइस। लेवल्स में अगर देखें तो बिल्कुल एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आपको देखने को मिलेगा RVNL में और यहाँ से गिरावट आपको देखने को मिलेगी। गिरावट के बाद शेयर नीचे आया था, यहाँ पर सपोर्ट इसने लिया, फिर यहाँ से रिजेक्शन के बाद फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर ही अपसाइड डाउन मोमेंटम के बीच ब्रेकआउट हमें मिल गया है और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक यहाँ से एक अच्छा तगड़ा मोमेंटम बता सकता है। सेवेंटी फोर से लेके सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक के ईजी यहाँ पर टारगेट अचीव हो गए। वही आप देखो तो टू आवर के टाइम फ्रेम पर भी शेयर में यहाँ से गिरावट है, यहाँ से गिरावट है, यहाँ से सपोर्ट है, सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, तो इसी अपसाइड डाउन मोमेंटम के बीच यहाँ से शेयर में बढ़त देखने को मिल सकती है। ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक एटी रुपीज़ से एटी वन रुपीज़ तक ईजी तरीके से टारगेट अचीव यहाँ पर हमें करा सकते हैं। और वही अगर देखेगा तो कल के दिन अगर मंडे के दिन अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो काफ़ी बड़ा फॉल भी हमें देखने को मिल सकता है, बट रिजल्ट्स अच्छे हैं तो यही से एक बड़ा मोमेंटम आएगा और जो ऊपर से रिजेक्शन है वो लेवल भी यहाँ पर ब्रेक हो गया। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये fall and flag type pattern कह सकते हो आप, इसे एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल कह सकते हो, तो बिल्कुल अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर मिलना ही है।
RVNL के बाद अब बात होंगी RailTel corporation of India limited के बारे में। So guys RailTel corporation of India limited की बात करें तो इसके जो यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स थे वो लास्ट यहाँ पर काफ़ी अच्छे नज़र आए थे। लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमने उसके बारे में बात की थी, अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले थे। और यहाँ पर भी अगर देखो लास्ट ट्रेडिंग सीजन अच्छी ग्रोथ हमें शेयर में देखने को मिली है। 115.30 रुपीज़ के अराउंड शेयर ने क्लोजिंग दी, 3.90 रुपीज़ के अराउंड अगर देखें शेयर में एक अच्छी बढ़त आपको दिखेंगी। 3.50% के बेसिस पे स्टॉक में एक अच्छी तगड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है गैस, और ये शेयर आगे भी ऐसे ही रिटर्न्स हमें दे सकता है। वही आप देखोगे तो अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर मिलेंगे, क्योंकि डे वन टाइम फ्रेम पर डिस्कस करें तो यहाँ पर अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं और बड़ी ग्रोथ देखने को हमें मिल सकती है। वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक के लेवल्स यहाँ पर अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। यहाँ पर गाइस अगर देखें शेयर में ऊपर से हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहे हैं, नीचे से स्टॉक में आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा और ऊपर के लेवल अगर ब्रेक होते हैं तो यहाँ से स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ देखने को हमें मिल जाएगी, एक अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को यहाँ पर मिलेंगे, क्योंकि ये फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है। और इसी के साथ साथ अगर देखें तो स्टॉक में एक fall and flag type pattern भी हम इसे कंसिडर कर सकते हैं। 125 तक ये स्टॉक इसी तरीके से जा सकता है और ये लेवल ब्रेक होता है तो 150 का लेवल भी यहाँ पर अचीव होगा। और यहाँ पर कल के लिए, मंडे के लिए अगर देखें तो स्टॉक में बिल्कुल ब्रेकआउट्स यहाँ पर मिले हैं और ये जो रेंज है ये भी कल ब्रेक होने वाली है आने वाले टाइम में, और यहाँ से भी एक अच्छी तगड़ी ग्रोथ देखने को हमें मिल जाएगी। आई होप गाइज आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.